नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सफी का अपना चैनल आईएंटी हिंदी टेक में दोस्तों पेजएप के तरफ से एक नया फीचर्स जो है लाई गई है यदि आप बस के टिकट को बूक करना चाहेंगे तो आप पेजएप के माधियम से बस टिकट को बूक कर सकेंगे इस वीडियो में हम बताएंगे आपको की पेजएप के तरफ से बस टिकट बूकिंग वाला आपसंस नियूली कैसे लाउंच किया गया है हाला कि मैं बता दू कि पेजएप से यदि आप सौपिंग करोगे या फिर मोवी टिकट बूक करोगे ट्रेवल बेगारा की बूकिंग करोगे होटल बूकिंग करोगे सौपिंग बेगारा करोगे ये सबी जो होता है वो स्मार्ट वाई से होता है आप लोग देख सकते हैं यहां पर स्मार्ट वाई की एक आपसंस आपको देखने को मिलेगी लेकिं दोस्तों यहां पर आपको कहें भी इस एप्लिकेशन में बस टिकट बूक करने का आपसंस नहीं मिलेगा यदि आप PZP से bus ticket को book करना चाहती है Smart Y के थुरू तो यहाँ पर आपको 25% का discount भी मिलेगा जो की up to 2500 रुपए का discount मिलेगा तो चलिए बात करते हैं कि किस तरह से यहाँ पर bus ticket पर offer निकाला गया है और PZP के थुरू आप कैसे bus ticket को book कर सकेंगे दोस्तो उपर में जो banner आपको नजर आ रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं 25% discount जिस पर हमने click किया click करने के बाद यह आपके browser से open करने को बोलेगा तो चलिए हम एक browser से इसे open कर लेते हैं हमने यहाँ पर chrome browser से इसे open किया है open करने के बाद इस offer का term and condition पूरी तरह से समझाया जाएगा दोस्तो यह जो offer है न 25% discount वाला वो October मन्त यानि कि 31st October 2019 तक ही यह offer है अब यहाँ पर नीचे में लिखा हुआ देख सकते हैं कि 25% discount मिलेंगे smart wife bus ticket booking पर यहाँ पर bus ticket booking के लिए rate was को select किया गया है जो कि maximum 2500 रुपे पर transaction यहाँ पर दिया गया है अब इस offer को कैसे आप राप्त कर सकेंगे तो दोस्तो यहाँ पर आपको एक link copy करके second tap में open करना परेगा यानि कि आपको यहाँ पर link copy करना है hdfcbank.com slash smart wife इस link को अगर आप search करोगे न तो यह direct smart wife के website पर ले जाएगा उसकी बाद आपको on screen यहाँ पर rate once की एक options मिल जाएगी उस पर आपको click करके ticket वेगरा book करना है और आपको promo code की एक options मिलेगा उस promo code में आपको ride HDFC डाल देनी है डालने के बाद यहाँ पर apply कर देना है 25% instant discount मिल जाएगा तो चलिए हम book करके दिखा देते हैं आपको live को search कर दिया है search करने के बाद कुछ इस परकार के options आपके सामने नजर आएगे जिसमें आपको proceed करना है proceed करने के बाद यहाँ पर जो है आप देख सकते है make your journey यहाँ पर लिखा गया है जो कि यहाँ पर book now की एक options मिल जाती है तो इस book now वाले options पर आपको click करना है यहाँ पर दोस्तों click करोगे न तो आपको कहां से कहां जाना है यह आपको डाल देनी है कौन से date में जाना है वो यहाँ से आप चून सकती है जो भी date में अगर आप जाना चाहती है जहां travel करना चाहती है वो date आप यहां से select करके confirm कर लीजिए confirm करने के बाद search कर दीजिए search करने के बाद जितने भी वस आपके इस area में available होंगे मतलब जहां से जहां जाना है उसके बीच में जितने भी वस होंगे जो rate bus पर so कर रहे होंगे वो यहां पर भी so होगा तो जिस बस में आप ticket को book करना चाहती है चाहे lower worth करो या फिर upper sleeper करो आप जिस बस में book करना चाहते हो ना उस बस को आपको select करना परेगा तो यहां पर चलिए हम एक bus को यहां पर select कर लिए है select करने के बाद यहां पर upper worth select करती है उसके बाद यहाँ पर खाली है उसे हमने सेलेक्ट किया और continue कर दिया continue करने के बाद boring station और dropping point भी दिखाएगा उसके बाद आपको book now पर क्लिक करना होगा book now पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर smart way का account जो है login करना पड़ेगा अगर आप smart way में account बना चुके होंगे तो mobile number password डालके आप login कर सकेंगे अगर आप नहीं बनाए हैं तो sign up button पर क्लिक करके आप जो है नया account बहुत ही आसानी से बना सकते हैं जो की बहुत simple process है तो हमने यहाँ पर जो है account को login कर लिया है smart way के account को login कर लिया है अब दोस्तों यहाँ पर session का time दिया जाएगा आप सभी को पता होगा कि bus की ticket अगर आप book करते हो तो उसमें 10 minute का समय मिलता है 10 minute के अंदर जो है यह ticket आप book कर सकते हो तो कर लो नहीं तो यह जो है expire हो जाता है session उसके बाद फिर से आपको कुछ दिर बाद book करना होता है क्योंकि 10 minute तक यह seat block हो जाता है ठीक है तो यहाँ पर आपको travel का नाम डाल देनी है जो name है first name और last name is कितना है मतलब उमर उसकी बाद दोस्तों यहाँ पर आपको gender select करना होगा अब gender select करने की बाद contact information में mobile number email ID आपको डालनी है अगर यहाँ ticket whatsapp पर या फिर कोई update whatsapp पर प्राप्त करना चाहेंगे तो इस पर tick out रहने दे नहीं तो इसे हटा भी सकती है उसके बाद termine condition को agree करना है agree करने की बाद यहाँ से आपको continue करना है दोस्तो continue करने की बाद यह आपको payment page पर लेके आएगा जहाँ पर आप देख सकती है ride HDFC promo code already यहाँ पर apply हो चुका है यहाँ पर 25% हमें instant discount मिल चुका है जिसके अंतरगत 145 रुपय का discount हमें मिला है price के अनुसार से अब दोस्तों यहाँ पर आपको payment करने के लिए या तो HDFC bank का credit card या debit card चाहिए अगर आपके पास HDFC bank का credit card या debit card नहीं है तो आपको दो options और मिलेंगे HDFC net banking से कर सकती है या फिर यह भी नहीं है अगर मालो कि आपका account HDFC bank में नहीं है तो आप page app account को create करके यहाँ से page app से payment कर सकती है और page app को select करके आपको pay now button पर क्लिक करना होगा pay now button पर क्लिक करने के बाद यह एक नया page जो है open करेगा जो कि यहाँ पर transaction proceed देख सकते हैं लिखा गया है अब उपर में आपको यहाँ पर page app registered mobile number डालना होगा उसके नीचे secure pin जो की page app का login पिन होता है वो आपको डाल के login करना होगा दोस्तों यहाँ पर registered mobile number और password डालने के बाद जैसे ही login पर क्लिक करोगी आपको एक code आएगा device verification के लिए वह code आपकी registered mobile number पर पहेजी जाएगी तो आपको यहाँ पर enter करके उसके बाद continue कर देना है एक बात का आप हमेशा धियान रखे कि जब भी आप login करोगी page app account को तो page app application में पहले log out कर जाना तब यहाँ पर login होगा नहीं तो error बताएगा ठीक है उसके बाद यहाँ से जो linked card है न उससे भी आप payment कर सकते हो या फिर page app पर अगर balance है तो यहाँ से भी आप payment कर सकती हो अगर आपके पास कोई अत्रिक्त promo code है तो आप यहाँ से promo code भी apply कर सकोगे तो चलिए यहाँ पर हमने continue कर दिया continue करने के वाद यह finally payment page पर जा चुका है और यहाँ से आपका payment successful हो जाएगा और ticket जो रहेगा वो finally book हो जाएगा तो आप देख सकती है हमें order ID वेगरा सारा कुछ मिल चुका है और payment भी confirm हो चुका है 7-7 ticket भी book successful हो चुका है जो की PNR number वेगरा सारा कुछ आ चुका है तो इस तरह से जो है आप page app से बस ticket book कर सकती है 37-25% का discount भी प्राप्त कर सकेंगी तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको page app की एक नए features की बारे में बताया I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करे, share करे और इसी तरह की वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को subscribe करना ना भूले धन्यवाद